हत भईया लोग हम फेरा गोई नी तो बात इबा कि हमनी का बिहार में सरकारी नोकरी मिलल अब भागवान से भेंट भोई ले एक दम बराबरे मानल जाए काहसे कि भागवान के मंदिर तो हरेक दुख किलोमीटर पर चार गो मिल जाए लेकिन नोकरी अगर दूसर सीट निकल जाओ तो 20 लाक लाइका आपन सर्टिफिकेट निकाल के लेटरिंग का डेबा में बढ़ ची अरे मर्दे होसत का है बाल लोग है जेनरल बोगी मन अइखा पर इठलो कहिए तो असली बाती बा कि हमाहु ए भागवान से भेंट करे का परियास में बने मतलब सरकारी नोकरी खोजा तनी तो चली लोगर बतावा तनी कि अगर हमार सरकारी नोकरी हो जाई तो हमारा साथे का का होई तो दुवारा पयगुआ केलाईने लग जाई तो दुवारा पयगुआ केलाईने लग जाई तो कास सरकारी नोकरी हो जाई तो कास सरकारी नोकरी हो जाई हाँ सरकारी नोकरी वला लएकन के वियाह ना होला निलामी होला मतलब बोली लाग अता कोई पांच लाख देके दुवार कुरता के महराज वियाह कली तो ओही जो कोनों दस लाख देवे पता यारवा हाँ तो अब आगे इस सुनी लो कि अगर हमार सरकारी नोकरी लाग जाई तो हम काम का करती हो सुट बूट लागा के हम अफिस में जाई ती आदी निभा बैठी के राज निती बती याई ती अब तो हनी ये बतावा लो कि अईसन फाइदा कनों नोकरी मेबा अभी मेन फाइदा तो हई बा येकरा खाती नोकरी खाती मरता नी बीना पईसा के कवनों ना काम करती भले दिन भर बैठी के आराम करती आघर भग के लोग घूस के पईसा खाई माने जितना ज्यादा उपरवार बा उतना ज्यादा ताहर नोकरी इजत दार बा ना ता बोस मतलब खाता मरता कि बीना पईसा के कवनों ना काम करती भले दिन भर बैठी के आराम करती भर भग के लोग घूस के पईसा खाईत कास सरकारी नोकरी हो जाई आस सरकारी नोकरी हो जाई तो अब आगे इस सुना लोगान कि अगर हमार सरकारी नोकरी लाग जाई तो गाउँ जवार में का सिचुएशन रहे हो पूरा गउँआ के लोग हमार करी बाराई आई है सुनी सुनी पटिदार जड़ी जाई हो तो हमनी का गाउँ जवार में एगो कहावत बा कि मसुडी के दाल आपटिदार जेतने जड़ेला ओतने माजावे हमारे देखा देखी लोग लईका पाढाई खेत बेच बेच ओकरनो करी लागाई तव हो फेर घूस लेके खेत ली खावाईत कास सरकारी नुकरी हो जाई तब भया लोग जोन हमारा पुझायल हा उतना भावम लिखले रहनी हाँ तो अगर अच्छा लागाल होके ते करेके लाइक करी लोगाण शेयर करी लोगाण और यह हमने चनल हो और हमार वीडियो देखाती यह चनल के सब्सक्राइब करी दो झाल